ओम शांति। आज 15 सितंबर 2022 है और आज प्यारे बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, इस दुख के घाट पर बैठ शांति धाम और सुख धाम को याद करो। इस दुख धाम को भूल जाओ। यहाँ बुद्धि भटकनी नहीं चाहिए।
कौन से घाट पे बैठ के?
दुख के घाट।
यानी बाबा इसका भावार्थ ये कहते हैं कि फुल रियलाइजेशन से बैठो। कहाँ बैठे हो? दुख की दुनिया है, दुख की दुनिया है जहाँ तुम बैठे हो, उस दुख की दुनिया में तुमको क्या अच्छा लग रहा है, इसको भूलो, इसको भूल करके सुख धाम को याद करो, जहाँ पर तुमको जाना है उसकी प्रिपरेशन करो।
प्रश्न है, तुम्हारे पुरुषार्थ का आधार क्या है? उत्तर, निश्चय। तुम्हें निश्चय है, बाप नई दुनिया की सौगात लाए हैं, इस पुरानी दुनिया का विनाश होना ही है। इस निश्चय से तुम पुरुषार्थ करते हो। अगर निश्चय नहीं है तो सुधरेंगे नहीं। आगे चल अखबारों द्वारा तुम्हारा मैसेज सबको मिलेगा, आवाज़ निकलेगा, तुम्हारा निश्चय भी पक्का होता जाएगा। ओम शांति। बाबा ने कहा, टावर ऑफ साइलेंस और टावर ऑफ सुख। तुम बच्चे यहाँ बैठे हो तो तुम्हारी बुद्धि घर में जानी चाहिए। वो है शांति का टावर। ऊंच ते ऊंच को टावर कहा जाता है। तुम शांति के टावर हो। घर में जाने के लिए तुम पुरुषार्थ कर रहे हो। कैसे जाते हो? जो टावर में रहने वाले बाबा वाला बाप है वो शिक्षा देते हैं कि मुझे याद करो तो शांति के टावर में आ जाएंगे। उसको घर भी कहा जाता है, शांति धाम भी कहा जाता है। ये बातें समझाई जाती हैं। अपने शांति धाम सुख धाम की याद में रहो। नहीं रह सकते हो तो गोया जंगल के कांटे हो, इसलिए दुख भासता है।
अपने को शांति धाम के निवासी समझो, अपने घर को याद करना करना है ना, भूलना नहीं है। घर है ही बाप का, ये है दुख का घाट। फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा, यहाँ बैठे भी जिनको बाहर की बातें याद आती हैं तो ऐसे नहीं कहेंगे कि इनको अपना घर याद है। इसलिए बाप रोज़ शिक्षा देते हैं, घड़ी घड़ी शांति धाम, सुख धाम को याद करो।
बाबा कहते हैं कि जब मेरे सामने बैठे हो तो मेरे सामने बैठ करके भी आपको अगर याद आ रही है बाहर की बातें तो उसको क्या कहेंगे? एम ऑब्जेक्ट नहीं है। एम ऑब्जेक्ट हो तो ध्यानपूर्वक सुने।
फिर बाबा ने कहा कि वाणी से परे अर्थात घर एक भी निर्वाण धाम में नहीं जाते। वानप्रस्थ का अर्थ न गुरु लोग जानते हैं न फॉलोअर्स ही जानते हैं। तो बच्चों को कितना समझाया जाता है। ये चित्र हैं सतयुग के और वो चित्र हैं त्रेता के। उन्हों को भगवान नहीं कहा जाता है। लक्ष्मी नारायण को भी भगवान भगवती नहीं कहा जाता। आदि सनातन है देवी देवता धर्म। सिवाय देवी देवताओं के कोई भी स्थायी पवित्र होते नहीं। 21 जन्म पवित्र सिर्फ एक ही धर्म रहता है। फिर धीरे धीरे अवस्था कम हो जाती है। त्रेता में दो कला कम तो सुख भी कम हो जाता है। उसको कहा जाता है त्रेता युग चौदह कला। अभी तुमको बाप का परिचय है और सृष्टि चक्र का ज्ञान है, उसको ही तुम याद करते हो। परंतु कईयों की बुद्धि कहाँ न कहाँ भटकती रहती है, याद नहीं करते हैं। फिर बाबा ने, यानी बाबा हमारी बुद्धि देखते हैं,
डेफिनेटली टीचर है, सामने स्टूडेंट बैठे और बुद्धि भटक रही हो तो बाबा को दिखाई तो देगा ना।
बाबा ने कहा, अच्छा और कुछ भी न समझ सको तो आस्तिक बनकर बाप को तो बुद्धि में याद रखो। बाप और रचना के आदि मध्य अंत को तो जानते हो ना। उस झाड़ का आदि मध्य अंत नहीं कहा जाता। इस झाड़ का आदि मध्य अंत है, क्योंकि मध्य में रावण राज शुरू हो जाता है, कांटा बनना शुरू हो जाता है, बगीचा जंगल बनना शुरू हो जाता है।
फिर बाबा ने कहा कि मीठे मीठे बच्चे जानते हैं कि चारों ओर ही जलमयी हो जाती है, भारत ही सिर्फ रहता है। जैसे बाढ़ आती है फिर उतरती भी है ना। कहते भी हैं कि बीके सारा दिन मौत ही मौत कहते रहते हैं, बस मौत आने वाला है। तो समझते हैं कि ये तो अशुभ बोलते हैं, बोलो नहीं। हम कोई विनाश थोड़े कहते हैं, हम तो कहते हैं पवित्रता, सुख शांति का धर्म स्थापन हो रहा है। विनाश न हो तो शांति कैसे हो? गुप्त वेश में शांति धाम, सुख धाम की स्थापना हो रही है।
यानी बाबा कहते हैं हम लोग विनाश की बात कहते हैं, ये बाबा ने हम लोग को भी करेक्शन दी। हम लोग पहले हम लोग कहा करते थे विनाश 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 हो जाएगा, विनाश हो जाएगा, तो वो लोग कहते थे ब्रह्मा कुमारियाँ विनाश ला करके ही रहेंगे। तो बाबा ने हम लोग को करेक्शन दी कि बच्चे ये नहीं कहो, लेकिन सुख की दुनिया जो दैवी दुनिया वो आ रही है उसका ज़्यादा वर्णन करो।
तो बाबा ने कहा कि जब तक अर्थ समझाओ तब तक समझ न सके, सिवाय बाप के मौत तो कोई दे न सके।
यानी सारा परिवर्तन करने की बात।
बाप को कालों का काल कहा जाता है, सबको मौत देते हैं। कितने ढेर के ढेर को मौत देते हैं। सतयुग में कितने थोड़े मनुष्य हैं, बाकी सबको मौत मिल जाता है। बुलाते ही हो कि पावन दुनिया में ले चलो, तो पावन दुनिया ज़रूर नई ही होगी, ये थोड़ी होगी। फिर बाबा ने कहा कि तुम जानते हो पानी के सागर कितने हैं, उनके कितने नाम हैं। ये तो अलग-अलग पार्टीशन कर नाम रख दिए हैं, बाहर सागर तो एक ही है ना। फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा कि मुक्ति में तो सब जाएंगे, बाकी जीवन मुक्ति में जाना कोई मासी का घर थोड़े है। मुक्ति में जाना तो कॉमन है, सब वापस लौटेंगे, जहाँ से आए हैं फिर वहाँ जाएंगे ज़रूर। बाकी नई दुनिया में थोड़े आएंगे, तुम्हारा ही राज्य है। कोई कोई तो इतना देरी से आते हैं जो पुरानी दुनिया शुरू होने से थोड़ा ही पहले, यानी दो चार सौ वर्ष पहले आते हैं। वो क्या हुआ, जो अच्छी रीति नहीं पढ़ेंगे तो त्रेता में भी पिछाड़ी का थोड़ा समय रहेंगे। तुम जानते हो और सब खंड ख़त्म हो जाएंगे, आफतें आने वाली हैं, इसलिए बाप कहते हैं जल्दी जल्दी तैयार होते रहो। जैसे शमशान में जब आग जलकर ख़त्म होती है तब लौटते हैं। बाप भी विनाश के लिए आए हैं तो आधे पर थोड़े जाएंगे, आग लगकर जब पूरी होगी तब चले जाएंगे, फिर बैठकर क्या करेंगे, आग बुझेगी नहीं, सब चले जाएंगे, सबको साथ ले जाएंगे, होना तो ज़रूर है। गीता एपिसोड है ना, जिसमें देवी देवता धर्म की स्थापना हो रही है, वहाँ एक ही धर्म होगा, बाकी सब धर्म विनाश हो जाते हैं। सिर्फ ये गीता ही है जो भगवान ने गाई है। फिर बाबा ने कहा कि तुम सुनते हो और निश्चय से पुरुषार्थ करते हो, जिनको नहीं निश्चय नहीं ही नहीं वो कब सुधरेंगे ही नहीं। भल कितना भी माथा मारो तो बाबा के अवतरण का पैगाम सबको देना है। आगे चल अखबारों में पढ़ ही जाएगा। जैसे तुम्हारा नाम बदनाम भी अखबारों द्वारा हुआ, फिर नाम बाला भी अखबारों द्वारा ही होगा। दुनिया तो बहुत बड़ी है, सब जगह से तुम बच्चियां जा नहीं सकेंगी। कितने शहर हैं, कितनी ढेर भाषाएं हैं, अखबारों द्वारा सब जगह आवाज़ पहुंच जाता है।
ये बाबा कहते अंत में होगा, अभी हो भी रहा है।
फिर बाबा ने हम बच्चों को कहा कि धीरे धीरे स्थापना होती है ना, संगम युग याद पड़े तो स्वर्ग भी याद पड़े। स्वर्ग को याद करो और मन मना भव बाप को भी याद करो तो बेड़ा पार हो। फिर आज बाबा ने वरदान दिया, किसी भी परिस्थिति में फुल स्टॉप लगाकर दुआओं का अधिकार प्राप्त करने वाले महान आत्मा भव। महान आत्मा वो है जिसमें स्वयं को बदलने की शक्ति है और जो किसी भी परिस्थिति में फुल स्टॉप लगाने में स्वयं को पहले ऑफर करते हैं। मुझे करना है, मुझे बदलना है, ऐसी ऑफर करने वालों को तीन प्रकार की दुआएं मिलती हैं। पहली, स्वयं को स्वयं की दुआएं अर्थात खुशी मिलती है। दूसरी, बाप द्वारा, और तीसरी, ब्राह्मण परिवार द्वारा। इसलिए अलबेलापन नहीं लाओ कि ये तो होता ही है, चलता ही है। फुल स्टॉप लगाकर अलबेलेपन को परिवर्तन कर अलर्ट बन जाओ। और
ये बहुत अच्छा बताया कि जो दुआएं मिलती हैं, बाप से भी दुआएं, स्वयं की भी दुआएं, तो स्वयं की दुआएं बाबा ने खुशी कही।
और स्लोगन है, संकल्पों की एकाग्रता द्वारा ही श्रेष्ठ परिवर्तन में फास्ट गति आ सकती है।
तो ये थे बाबा के आज के मधुर महावाक्यों का स्पष्टीकरण। यदि आपके मन में कोई सवाल है जिसे आप पूछना चाहते हैं आदरणीय आशा दीदी से, तो आप हमें मैसेज या व्हाट्सएप करें double eight two six five double nine three zero nine पर, और हम आपके प्रश्नों का उत्तर प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में लेने का प्रयास अवश्य करेंगे। ओम शांति।